तो दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं fantasy sports spy YouTube channel और मैं हूं गौरव। आज हम जो चैनल में मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा सीरी ए का मैच Lecce वर्सेस Milan के बीच। इस मुकाबले का करते हैं डिटेल एनालिसिस। इसके अलावा दो और मैचेस आज हैं यहाँ पे और हैं, जो कि एक यूवेंटस का मैच है, मैनचेस्टर सिटी का मैच है। ये दोनों मैचेस का वीडियो तो नहीं आएगा, लेकिन ये दोनों मैचेस की भी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। और जो मैच हम अभी कवर कर रहे हैं इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक final small league team lineup आने के बाद ही टेलीग्राम में मिल जाएगी, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर जुड़ जाइए। तो अब चलते हैं इस मैच का करते हैं डिटेल एनालिसिस। तो दोस्तों Lecce और Milan की बात करें तो ये मैच Lecce के होम ग्राउंड में आज रात 11 पीएम पे खेला जाएगा। और यहाँ पे हम पॉइंट्स टेबल में देखेंगे तो फिलहाल दोनों टीम्स में तो जो Milan की टीम है वो फिलहाल नाइन्थ पोजीशन में है। ये काफ़ी इस सीजन अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, इनसे एक्सपेक्टेशन होती है कि ये फिलहाल टॉप सिक्स में तो रहे, लेकिन ये नाइन्थ पोजीशन में और थर्टी सिक्स पॉइंट है। और इन्होंने इस सीजन बहुत कम गोल, सिर्फ ट्वेंटी एट गोल स्कोर किया और थर्टी फोर गोल कंसीड किया, यानी कि एवरेज गोल स्कोर किया और एवरेज गोल कंसीड किया। तो इनका परफॉर्मेंस ना ज़्यादा बहुत अच्छा और ना ज़्यादा ख़राब है, एक एवरेज परफॉर्मेंस इस टीम ने पूरे सीजन किया है। और Milan के बारे में बताऊँ, ये एक लीजेंडरी क्लब है सीरी ए का, बहुत बड़े बड़े लीजेंड्स इस टीम से खेल चुके हैं। Lecce के लिए दोस्तों आपको काफ़ी नीचे आना पड़ेगा, रिलीगेशन जोन में है, एटीन्थ पोजीशन में Lecce की टीम है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो सिर्फ ट्वेंटी फाइव पॉइंट है और इनके लिए जीतना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Lecce की एक खासियत है दोस्तों, एक गोल ठीक ठाक मारती है, लेकिन देखिए थर्टी फोर गोल मारे, लेकिन इन्होंने लीग में सबसे ज़्यादा गोल कंसीड किए, यानी कि फिफ्टी सिक्स गोल इन्होंने कंसीड कर दिए हैं। और ये टीम दोस्तों सेट पीसेस में काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस करती है, काफ़ी गोल ये सेट पीसेस जो कि कॉर्नर्स फ्री किक्स होती है इसमें कंसीड करती है। तो यहाँ पे देखते हैं अब हम लास्ट कुछ मैचेस के रिजल्ट, पहले Lecce के देखते हैं। अब आप यहाँ पे एक शॉक रिजल्ट देखेंगे, वो है ये वाला। Lecce दोस्तों गोल ठीक ठाक मारती है, तो यहाँ पे देखिए तीन दो से इन्होंने नेपोली को हराया था। एक नेपोली आप जानते होंगे सीरी ए का एक बहुत बड़ा क्लब है। उसके बाद इन्होंने दो एक से स्पाल को हराया, लेकिन इसके बाद इनका देखेंगे तो ये कोरोना ब्रेक से पहले के मैचेस हैं, चार जीरो से रोमा से हारे बुरी तरह, फिर एक उससे भी बुरी तरह ये सात दो से Lecce एटलांटा से हारे। एटलांटा आपको जानते होंगे कि सीरी ए की सबसे ज़्यादा गोल मारने वाली टीम है, तो उनसे ये सात दो से हार गए थे। तो यहाँ से आपको बदलता है इनका डिफेंस कितना बेकार है कि लास्ट के जो दो मैचेस खेले थे कोरोना ब्रेक से पहले, उसमें इनके डिफेंस ने ग्यारह गोल कंसीड कर दिए थे। तो यहाँ पे हम, हम Milan के देखते हैं recent results corona virus break से पहले। एक जीरो से इन्होंने टोरिनो को हराया था, फिर ये एक एक ड्रॉ इन्होंने फियोरेंटीना से खेला था, फिर ये दो जीरो से लास्ट मैच में अपने जेनोवा से हार गए थे, ब्रेक से पहले के मैच थे। अब ये जो कोपा इटालिया मैच है ये आप जानते होंगे अभी पिछले हफ्ते ही हुआ था, जुवेंटस वर्सेस Milan के बीच हुआ था और उसमें यहाँ पे एक गोललेस ड्रॉ रहा था।
और इस पूरे मैच में दोस्तों जो Milan का डिफेंस है वो काफ़ी सॉलिड रहा था, इनके कुछ बड़े प्लेयर्स नहीं थे। एंटे रेबिच को रेड कार्ड मिल गया था स्टार्टिंग में, उसके बावजूद Milan के डिफेंस ने एक बहुत बढ़िया परफॉर्म करके जीरो जीरो में जुवेंटस को रोका था। अब हम इन दोनों टीमों के बीच हेड टू हेड मुकाबला देखते हैं। इस सीजन एक मुकाबला हुआ था जो कि ड्रॉ रहा था, दो दो ड्रॉ वो मुकाबला रहा था। अब दोस्तों आप हमारे Telegram Channel से नहीं जुड़े तो ज़रूर जुड़ जाइए। At the rate fantasy sports spy search मारेंगे, लगभग वन के के सब्सक्राइबर आपको यहाँ मिल जाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, और नहीं तो आप टेलीग्राम का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे मिलेगा, नहीं तो आप यूट्यूब टेलीग्राम में जाके Fantasy Sports Spy सर्च मार के भी हमारा चैनल ढूंढ सकते हैं। और इस मैच की जो छः आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम है वो लाइनअप आने के बाद वहीं Telegram Channel में अपडेट होने वाली है, तो ज़रूर जुड़ जाइए। तो फिलहाल हम कुछ प्रोबेबल लाइनअप देखते हैं, पहले Lecce की देखते हैं। तो Lecce के लिए यहाँ पे गेब्रियल इनके गोलकीपर होने वाले आज के मैच में प्लेयर काफ़ी सेव कर सकता है। अब मैंने आपको बताया इनका डिफेंस बहुत वीक है, खासतौर पे सेट पीसेस में काफ़ी गोल मारते हैं। तो इनके डिफेंस में जो चार डिफेंडर्स खेलेंगे उसमें रिस्पोली, रोसेटिनी और लुसियानो और कैल्डेरोनी होंगे। अब इन दो सेंटर बैक्स में रोसेटिनी और लुसियानो होंगे, रिस्पोनी राइट बैक होंगे। इन तीनों का परफॉर्मेंस अभी तक एवरेज रहा है, लेकिन जो कैल्डेरोनी है दोस्तों इनके स्टेट्स काफ़ी अच्छे हैं, तीन या चार गोल अभी तक स्कोर कर सकते हैं, कर चुके हैं और असिस्ट भी दे रहे हैं। तो ये प्लेयर मैं आपको एक इनकी टीम से रिकमेंड करने वाला हूँ। अब यहाँ पे आप देखते हैं इनके जो दो होल्डिंग मिडफील्डर्स खेलेंगे, डिओला खेलेंगे और मायर खेलेंगे। दोनों प्लेयर्स अभी तक एवरेज परफॉर्म किया, लेकिन जो मायर है जो दोस्तों इन्होंने अभी लास्ट टू लास्ट दो तीन मैच पहले एक गोल मारा था, मेरे को याद है। तो यहाँ पे ये कभी कभी रैंडमली स्कोर करते हैं, बाकी परफॉर्मेंस उतना ज़्यादा खास पूरे सीजन में नहीं रहा। अब इनके जो पैट्रियस इन्होंने ये खेलेंगे होल्डिंग मिडफील्ड में, सॉरी अटैकिंग मिडफील्ड में। और दोस्तों इस प्लेयर के इनकी टीम की तरफ से सबसे ज़्यादा चार असिस्ट हैं, तो ये प्लेयर काफ़ी अच्छी पिक हो सकते हैं। इनके जो तीन फॉरवर्ड खेलेंगे उसमें मोनकोसू और सेपनोना खेलेंगे विंग्स पोजीशन में, विंग्स में विंगर है दोनों। और मोनकोसू की बात करें इनकी तरफ से सबसे ज़्यादा गोल है, इनके मेन पेनाल्टी टेकर है। और यहाँ पे इनके सेकंड पेनाल्टी टेकर लापाडुला है जो इनके स्टार स्ट्राइकर है, और इनके तरफ से सेकंड नंबर में सबसे ज़्यादा गोल इसी प्लेयर के। तो मोनकोसू और लापाडुला इनके दो मेन प्लेयर्स हैं, एक के आठ गोल है और एक के सात गोल है। सापानोरा का भी दोस्तों मुझे याद है एटलांटा के अगेंस्ट जो सात दो हारी थी उसमें एक इन्होंने बहुत ज़बरदस्त गोल मारा था, तो ये भी एक काफ़ी अच्छे पिक साबित हो सकते हैं। तो इनके तीनों फॉरवर्ड और एक अटैकिंग मिडफील्डर काफ़ी अच्छे हैं, और साथ में एक जो इनके लेफ्ट बैक है कैल्डरोनी। बाकी इनकी पूरी टीम में कुछ ज़्यादा खास किसी ने परफॉर्मेंस किया नहीं है। तो अब इनके कुछ स्टेट देखते हैं, जैसा मैंने कहा मोनकोसू आठ और लापाडुला सात गोल, इन दोनों के मिला के आप देखेंगे तो पंद्रह गोल है। ये देखिए मोनकोसू इनके मेन पेनाल्टी टेकर है पाँच गोल और लापाडुला ने भी दो पेनाल्टी ली है। तो पेनाल्टी हुई तो इन दोनों में से ही कोई एक लेने वाला है। फिलहाल मैं अज्यूम कर रहा हूँ मेन पेनाल्टी टेकर मोनकोसू ही होने वाले हैं। अब फाल्को इनके तीन गोल है, फाल्को के फाल्को फिलहाल सब्सिट्यूट अपीयरेंस देके गोल स्कोर कर सकते हैं।
कैल्डरोनी जो मैंने इनके लेफ्ट बैक बताया उनके भी तीन गोल है। फिर लामांटिया, फेरियस, बाबाकार दो दो और यहाँ पे डियोला एक एक एक। अब असिस्ट में आप देखिए पेट्रिसियोन जिसको बारे में मैंने बताया चार असिस्ट है उनके, फाल्को तीन, सापानोरा अभी मैंने बताया था लास्ट मैच में एटलांटा के मैच में गोल मारता उनके तीन असिस्ट भी है, एक गोल भी है। शाकोब और रोसेटिनी दो दो, बाकी डियोला, कैल्डरोनी और मोनकोसू एक एक असिस्ट। तो ये इनके असिस्ट स्टैट है, ऊपर इनके गोल स्कोरिंग स्टैट है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम मूव ऑन करते हैं Milan पे। तो Milan के बारे में सबसे मेन चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ज़्लातान इब्राहिमोविच जो इनके स्टार स्ट्राइकर हैं, आपको बताया लीजेंड है फुटबॉल के, ये आज के मैच में बाहर है, इनको बहुत बड़ा झटका लगा है। जर्मनी में सॉरी जनवरी ट्रांसफर विंडो में ही आए थे और यहाँ पे इन्होंने अभी तक पूरे सीजन में जितने भी मैचेस खेले उसमें एक अच्छा इंपैक्ट डाला है। डोनारुम्मा इनके गोलकीपर होने वाले, काफ़ी यंग गोलकीपर और इटली की इंटरनेशनल टीम का फ्यूचर है। आज के मैच में सेव कर सकते हैं। चार इनके जो डिफेंडर्स खेलेंगे उसमें कॉन्टी और Theo Hernandez full back position में खेलेंगे। आप लेफ्ट बैक में जो थियो हर्नांडिस खेलेंगे दोस्तों, ये इनके मेन प्लेयर है। सबसे ज़्यादा गोल मारने के जो लिस्ट है इनकी उसमें सेकंड नंबर में प्लेयर है, पांच गोल स्कोर कर चुका है। रियल मैड्रिड से प्लेयर यहाँ पे है और दोस्तों ये एक गोल स्कोरिंग लेफ्ट बैक है। तो ये प्लेयर मैं क्लियरली आपको रिकमेंड करूँगा। कॉन्टी भी एक ठीक ठाक है, ये भी असिस्ट दे सकते हैं, राइट बैक पोजीशन में खेलेंगे। कजेर और रोमन ग्योली खेलेंगे सेंटर बैक पोजीशन में। दोनों प्लेयर्स के पासेस बहुत ज़्यादा आएंगे और ये दोनों प्लेयर हेडर में काफ़ी गोल स्कोर कर सकते हैं सेट पीसेस में। अब बेनाशर खेलेंगे होल्डिंग मिडफील्ड में। फिलहाल Milan के लिए इनके स्टेट्स कुछ ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन ये अल्जीरिया की तरफ से जब खेलते हैं इंटरनेशनल में तो वहाँ पे ये काफ़ी असिस्ट देते हैं। अब फ्रैंक केसिया खेलेंगे और बोनावेंटुरा खेलेंगे सेंट्रल मिडफील्ड में। केसिया के बारे में बताना चाहूँगा, इनके जो मेन पेनाल्टी टेकर थे वो थे क्रिस्टोफ पियांटक, जो अब हर्था बर्लिन में चले गए। लेकिन उसके बाद मुझे याद है शायद जलातान पेनाल्टी लेते, अगर वो नहीं लेते तो फिर इनके पेनाल्टी टेकर केसिया ही होने वाले, क्योंकि लास्ट टाइम जब जलातान और पियांटक दोनों नहीं थे तो केसिया ने ही पेनाल्टी ली थी। तो ये मैं अज्यूम कर रहा हूँ आज के मैच में पेनाल्टी हुई तो केसिया या यहाँ पे एंटी रेबिज में से कोई एक रह सकता है। बोनावेंटुरा भी दोस्तों इनके वेटरन प्लेयर है, लेकिन पिछले काफ़ी सीजन से ज़्यादा तक इंजर्ड ही रहते हैं, लेकिन जब भी इन्हें मौका मिला इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया, प्लेयर गोल असिस्ट कर सकता है। यहाँ पे इनके जो तीन फॉरवर्ड खेलेंगे उसमें एंटी रेबिज इनके स्टार स्ट्राइकर सबसे ज़्यादा गोल इस सीजन छः गोल इन इसी प्लेयर के होने वाले हैं और काफ़ी कम मिनट्स भी इन्होंने खेले हैं। हकान चानालागलू लेफ्ट विंग में खेलेंगे और पकवेटा खेलेंगे राइट विंग में। हकान चानालागलू सारी फ्री किक्स और कॉर्नर्स लेंगे तो ये भी प्लेयर गोल असिस्ट कर सकता है। पकवेटा दोस्तों पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है इस प्लेयर के अंदर, लेकिन स्टैट्स कुछ ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन ये प्लेयर हमारे लिए एक पंट पिक साबित हो सकता है। गोल असिस्ट ये प्लेयर भी कर सकता है, लेकिन इनका सिलेक्शन ज़्यादा होगा नहीं, तो इसलिए ये प्लेयर हमारे लिए एक पंट पिक होने वाला है। अब हम Milan के कुछ गोल स्कोरिंग स्टैट देखते हैं। आंटे रेबिच के सबसे ज़्यादा छः गोल और थियो हर्नांडिस के पाँच गोल, तो ये दो प्लेयर इनके मेन हुए, दोनों के मिला के ग्यारह गोल है। हकान चानालागलू तीन गोल है, जलातान आज बाहर है, बोनावेंटुरा दो और राफेल लियो दो दो गोल। असिस्ट में आप देखेंगे तो सेमू कस्टेलेगो के दो असिस्ट है। ये प्लेयर को स्टार्ट मिला तो ये भी एक बहुत अच्छे विंगर है, ये भी अच्छी पिक साबित हो सकते हैं।
थियो हर्नांडिस दो, बाकी पकवेटा, कॉन्टी, कलाब्रिया, कैसी, चानालागलू, बीलिया और क्रूनिक सबके एक एक असिस्ट। इसके अलावा जलातान का भी एक असिस्ट है। तो दोस्तों ये इनके गोल स्कोरिंग और असिस्ट स्टेट है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर बताता हूँ। पहले Lecce से देखिए, मोनकोसू, लापाडुला, ये दो प्लेयर इनके मेन प्लेयर रहने वाले स्मॉल लीग में। सापानोरा और कैल्डरोनी, ये कुछ Lecce के मेन प्लेयर्स हैं स्मॉल लीग के लिए। Milan से रेबिक, चानालागलू और थियो हर्नांडिस, इसके साथ ही बोनावेंटूरा, पकवेटा और केसिया। अब दोस्तों Prediction ऑन पेपर आप देखेंगे तो प्रिडिक्ट करना इजी है, लेकिन दोस्तों आप जानते होंगे जैसा मैंने शुरू में भी बताया, Milan ज़्यादा गोल मारती नहीं है और Lecce का डिफेंस बहुत ख़राब है। तो यहाँ पे मैं फिलहाल एज्यूम कर रहा हूँ कि यहाँ पे टू वन ये स्कोर लाइन हो सकती है, लेकिन Milan एक क्लीन शीट से भी जीत सकती है। तो यहाँ पे ये दो मेरी Prediction है, लेकिन दोस्तों कुछ भी हो सकता है, Lecce भी जीत सकती है। तो यहाँ पे आपको ग्रैंड लीग में जीरो जीरो की टीम भी नहीं लानी है, वन जीरो Lecce की भी, वन जीरो Milan, ऐसे करके अलग अलग सात आठ कॉम्बिनेशन की टीम बनानी है। अगर आपको नहीं आती तो मेरे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं, जहाँ इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको लाइन अप आने के बाद पोस्ट में कर दूंगा, तो जरूर जुड़ जाइए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप at the rate fantasy sports spy search मारेंगे तो मेरा Telegram Channel मिल जाएगा। लगभग वन के सब्सक्राइबर यहाँ आपको मिलने वाले हैं, तो ज़रूर जुड़िए Telegram Channel के साथ। तो फिलहाल दोस्तों डेमो टीम में नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि टाइम काफ़ी कम बचा है मैच शुरू होने में, तो फिलहाल मैं Telegram Channel एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये है Telegram Channel, ये मैंने आज का शेड्यूल यहाँ पे डाल दिया और लगभग सारे मैचेस हम कवर करते हैं और आज भी ये तीनों मैचेस हम कवर करने वाले हैं। इसके अलावा ये देखिए हमारी कितनी अच्छी विनिंग्स हो रही है, तो जरूर जुड़िए। और ग्रैंड लीग भी हमारी काफ़ी अच्छी ग्रैंड लीग की टीम वर्क कर रही है, तो जरूर जुड़ जाइए। ऐसे हर मैच की ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग टीम यहीं प्रोवाइड होती है। इस मैच की भी लाइनअप आने के बाद यहीं प्रोवाइड होगी जीएल और एसएल टीम। तो दोस्तों ये था पूरा वीडियो, मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।